जी, अब लेक्चर के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं। इस हिस्से में हमने कल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन, एक तो रीज़न पढ़ी थी कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉज जो है क्यों इशू किए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक, और दूसरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन हमने सबसे अहम पढ़ी थी, ठीक है जी। मनी लॉन्ड्रिंग लॉज गवर्नमेंट ने क्यों इशू किए हैं? ताकि क्या टेररिज्म को रोका जा सके। एक तो वैसे भी जुराइम में कमी आ जाती है, जब आपको पता हो आप माल चोरी तो कर सकते हैं लेकिन चोरी के माल को कहीं जाके खर्च नहीं कर सकते, पकड़े जाएंगे, लोग पूछेंगे पैसे कहाँ से आए, कीमती चीजें ले रहे हो, तो पैसे कहाँ से आए, कीमती चीजें ले रहे हो, तो फिर पकड़े जाने का चांस ज्यादा है। एक तो चोरी चुकारी कम, लेकिन खास तौर पे, खास तौर पे टेररिस्ट एक्टिविटीज को रिड्यूस करने के लिए एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉज आए, ठीक है। पहले अहम नहीं होते थे ये, वो जो नाइन इलेवन के इंसिडेंट के बाद ये ज़्यादा लॉज के ऊपर तवज्जो दी पूरी दुनिया में, और पाकिस्तान में भी कुछ लॉज जो हैं उनको इम्प्लीमेंट किया गया है। इसमें सबसे बड़ी जिम्मेदारी किस ऑर्गेनाइज, इस पूरे लॉ में सबसे बड़ी जिम्मेदारी किसकी थी भला? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की, कि उसने पूरे मुल्क में होने वाली हर मॉनेटरी ट्रांजैक्शन के ऊपर नजर रखनी है, मॉनिटरिंग करनी है, और जो भी बड़ी ट्रांजैक्शन और सस्पिशियस ट्रांजैक्शन होंगी वो रिपोर्ट करनी है रेगुलेटरी अथॉरिटी को। फिर रेगुलेटरी अथॉरिटी जाने और वो पार्टी जाने, बैंक ने रिपोर्ट करके क्लियर कर देना। इसमें फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन अहम थी। <clears throat> मैंने आपको बताया था चूंकि आपका इसमें से कुछ इदारों के साथ आपका वास्ता पड़ा होगा वो आपको समझ आ जाएंगे, कुछ इदारों के साथ आपका वास्ता नहीं पड़ा होगा वो आपको समझ नहीं आएगा। जैसे एक्सेप्टिंग डिपॉजिट एंड लेंडिंग, या मतलब बैंक, बैंक के आपके साथ वास्ता पड़ा, ठीक है। इसके अलावा, अ, जैज कैश, इजी पैसा वगैरह, ये है मनी और वैल्यू ट्रांसफर। मनी ट्रांसफर करने के लिए जो टूल्स यूज होते हैं, एक तो बैंक इदारा है ना, इदारा के अलावा कुछ सिस्टम भी यूज होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, ये आपको समझ आ जाएंगे कि मनी और वैल्यू ट्रांसफर्स क्या हैं, ये जैज कैश, इजी पैसा वगैरह, ठीक है। इसके अलावा means, other means of payment, other means of payment क्या होता है, debit card, credit card, electronic money, money orders वगैरह, cheque, bank draft, traveller cheque, इनके साथ भी प्रोबेबली आप फेमिलियर होंगे, ठीक है। अब जिसके साथ फेमिलियर नहीं होंगे, जैसे फाइनेंशियल गारंटी एंड कमिटमेंट्स, ये बैंक्स देते हैं, ठीक है, डिफरेंट ट्रांजैक्शंस में। Portfolio business trading in portfolio management, ये ब्रोकर्स की बात कर रहा है। ब्रोकर्स क्या करते हैं, स्टॉक एक्सचेंज को भी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, ब्रोकर्स क्या करते हैं, अपने क्लाइंट के बिहाफ पे उनके शेयर्स अपने पास होल्ड करते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो लोग होते हैं ना इन्वेस्टर, वो शेयर की बजाय पैसे ब्रोकर के पास रखवा देते हैं। अकाउंट खुलता है, उसमें शेयर्स भी होते हैं, उसमें पैसे भी होते हैं, और ब्रोकर को कह दिया जाता है मार्केट जब ऊंच नीच, हम तो काम कर रहे होंगे ऑफिस में, मार्केट ऊंच नीच देखते रहना, जब अच्छा रेट मिले शेयर खरीद लेना। तो ब्रोकर जो है शेयर्स में भी ट्रेड करते, ट्रेड करते हैं और अपने जो, जो उनके क्लाइंट्स होते हैं उनके पैसे भी होल्ड कर रहे होते हैं। अब ये पैसे भी बाज़ औक़ात गलत मकासद में इस्तेमाल हो सकते हैं। ठीक है, ये कह रहा है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, फिर बिजनेस ट्रेडिंग। अच्छा ये जहन में रखिएगा, ये जो बिजनेस ट्रेडिंग इन है ना, ये हर एक के साथ है, यानी इसको एक पॉइंट ना समझे ये सर सात पॉइंट है, सात पॉइंट नहीं है ये, इस पॉइंट ये है सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पे हर एक के साथ आएगा business trading in portfolio management, business trading in money market instrument, business trading in transferable security, business trading investing and managing funds on behalf of others. ठीक है, तो उसमें कुछ है फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज कौन से बिजनेस है जो ट्रेडिंग इन फॉरेन एक्सचेंज करते हैं? स्टॉक एक्सचेंज फॉरेन एक्सचेंज में डीलिंग नहीं करते, या आपके वेस्टर्न यूनियन वगैरह, ये एक्सचेंज डीलर जो है, हाँ डॉलर ईस्ट वगैरह, वेस्टर्न यूनियन वगैरह, ठीक है, तो ये एक्सचेंज इंटरेस्ट वगैरह वगैरह। बाकी कमोडिटी फ्यूचर ट्रेडिंग ये आप भूल जाएं कि ये आपको समझ भी आएगा कभी, शेयर ना इस CAF 4 में नहीं आएगा। हाँ, share issue services intermediary, in short financial institution की डेफिनेशन कंप्लीट याद करनी थी, कुछ चीजें समझ में आनी है, कुछ आधी भी समझ में आगे बहुत है।
आधी भी मुश्किल।
स्पेकुलेशन बिजनेस गोली मारे इसको क्या है, याद करें आगे निकले। आपसे सिर्फ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन पूछेगा, डेफिनेशन, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं। एमसीक्यूज में हो सकता है ये पूछ ले कि बताइए इनमें से चार में से कौन सा इदारा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, तो उसमें भी आपने जो याद किया होगा यही कंसेप्ट यूज होगा। यहाँ तो डायरेक्ट रिप्रोडक्शन पूछेगा या एमसीक्यू में पूछेगा, बताओ इधर है। क्लियर? कोई प्रॉब्लम तो नहीं?
ऊपर तो ट्रेडिंग लिखा है लेकिन बी में सर्विस लिखा है।
अच्छा अब सुनिए, offence and evidence of money laundering. Offence का मतलब क्या है? जुर्म। एविडेंस का मतलब सबूत। कब समझा जाएगा कि कोई मुजरिम है? दो चीजें पढ़। कब समझा जाएगा कि किसी ने मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म किया है?
और इसका सबूत क्या होगा। यानी यहाँ पे समझ लीजिए अब केस चल रहा है, एक बंदा रिपोर्ट आ गई, सस्पिशियस ट्रांजैक्शन आ गई, अब उसका केस चल रहा है, फैसला इधर हो जाएगा, सजा नेक्स्ट लर्निंग ऑब्जेक्टिव में मिलेगी। यहाँ पे अब केस चल रहा है, साबित क्या करना है हमने, कौन सा जुर्म साबित करना है?
मनी लॉन्ड्रिंग।
मनी लॉन्ड्रिंग। हर केस का अपना जुर्म होता है ना, सॉरी, हर केस का अपना सबूत होता है, हर जुर्म का अपना सबूत होता है। तो मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म कब समझा जाएगा किसी ने किया है और इसका सबूत क्या होगा, ये पढ़ने जा रहे हैं। असूल सुन लीजिए, चार अल्फाज हैं, ये अल्फाज आपको याद हैं तो मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन, क्योंकि याद रखें जैसे रिश्वत लेने वाला और देने वाला, लेने वाला भी देने वाला भी, ठीक है, इसी तरह इसी तरह ज्यादा टेंशन नहीं लेनी इस बात की, सूद लेने वाला देने वाला, हिसाब करने वाला, हिसाब करने वाला, हाँ, यानी सर्कल बनता।
दोनों जहन्नमी है। जहन्नमी।
ये अब आप तो सीख रहे हैं, ये, ये, ये सूद का नहीं है जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि आपकी कैलकुलेशन के बाद आपने किसी को सूद लेना देना थोड़ी है, सिर्फ सीख रहे हैं और सीख इस नीयत के साथ रहे हैं कि हम इसका अल्टरनेट फाइनेंशियल सिस्टम लेके आएँगे, इसलिए सीख रहे हैं, हैं? भाई दुश्मन को खत्म करने के लिए पहले दुश्मन को समझना पड़ता है ना, तो उसके सारी, हाँ जी बिल्कुल। लेकिन मुझे ये बताइए, ए, ए, चोर करने वाला तो चोर है, जो उसका मास्टरमाइंड है, प्लान बनाया जिसने, जो हेडक्वार्टर में बैठा हुआ है, वो बड़ा, ये चीज वो भी शामिल। यहाँ पे आप ज़हन में रखिएगा, मनी लॉन्ड्रिंग करने वाला सो मनी लॉन्ड्रर है ही है, उसके साथ दूसरे लोग भी। अब ये देखिएगा उसने किन किन लोगों को कवर किया है। चार अल्फाज याद करने हैं। कंसेप्ट क्या पढ़ना है? When is a person guilty of offence of money laundering, चार अल्फाज जिसको याद है उसे पूरा ग्रुप याद हो गया कि कौन कौन मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म में शरीक समझा जाएगा। एक्वायर, कंसील्स, होल्ड्स, पार्टिसिपेट्स। पहला, a person is guilty of offence of money laundering if he knows, अगर वो जानता है, or having reason to believe, और, और या उससे जानना चाहिए, जानना चाहिए, ठीक है। मेरी जेब में आप पूछें सर ये आपकी जेब में क्या है, ये मुझे जानना चाहिए, ये मुझे जानना चाहिए कि मेरी जेब में क्या है, मेरे पास क्या है, ठीक है। और अगर मैं कहूँ सर ये जो मेरी जेब से चीज़ मुझे नहीं पता, तो क्या आप मानेंगे कि मुझे नहीं पता? नहीं, आप कहेंगे सर आपको बिलीव रखना चाहिए था आपके पास क्या क्या चीज़ हैं, आपकी कस्टडी में क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है, हैविंग रीजंस टू बिलीव। बहरहाल रीजन टू बिलीव को छोड़ें, if a person knows, person उस वक्त मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम समझा जाएगा जब उसे पता है कि एक प्रॉपर्टी है प्रोसीड्स ऑफ क्राइम, जुर्म के नतीजे में प्रॉपर्टी हासिल की गई है। जब उसे पता हो कि जुर्म के, जैसे एक पर्सन को पता है अगवा बराए तावान के पैसे आए हैं, और वो क्या करता है, and still acquires, convert, possesses, use और ट्रांसफर सच प्रॉपर्टी, उसके बावजूद वो पैसे अपने पास रख लेता है और फिर इसको ट्रांसफर करता है, यानी जो कैश आया उससे कोई प्रॉपर्टी खरीद ली, उससे कोई बिजनेस बना लिया, उससे कुछ ज्वेलरी वगैरह खरीद ली, कन्वर्ट करने के लिए, कैश को प्रॉपर्टी में कन्वर्ट करने के लिए। ये तो आपको पता है ना, कैश को कैश की फॉर्म में रखना मुनासिब नहीं है, एक तो पैसे की वैल्यू कम हो जाती है और फिर दूसरा बाज़ औक़ात वो उसमें ख़राब होने का ख़तरा भी होता है। ठीक है, पता चले कहीं पर रखे हुए तो चूहे खा गए, नाश्ता कर गए। तो इसीलिए जो कैश होता है ना अगवा बराए तावान में, उसे हमने, हमने नहीं, मनी लॉन्ड्रर ने कन्वर्ट करना होता है प्रॉपर्टी में। तो पहले कह रहा है कि जो पर्सन प्रॉपर्टी में कन्वर्ट करके अपने पास होल्ड करेगा ये पैसे, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम है। ठीक है जी। दूसरे नंबर पे जो कंसील करेगा true nature, origin, location, ownership, movement of such property, जो इसको छुपाएगा, कंसील कर, एक्वायर करेगा, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम। कंसील करेगा, छुपाएगा, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम। Hold or possesses such property on behalf of any other person, किसी दूसरे के बिहाफ पे होल्ड करेगा, एजेंट वगैरह, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम। और a person shall be guilty if he participate, aids or counsel to commit above acts, जो इसमें मदद फराहम करेगा वो भी मुजरिम। नहीं समझ आई बात के? ना, मिसाल है। दोस्त हमारा परेशान, हमने कहा हाँ भाई परेशान क्यों हो, तूने तो सियासत में हिस्सा लेने का फैसला किया था। उसने कहा हाँ किसी से ना मुझे डोनेशन मिली है एक करोड़ रुपए की, मैंने एक काम किया था उसके मुझे एक करोड़ रुपए मिले, लेकिन मैं किसी को बताना नहीं चाहता कि मुझे इस काम करने के एक करोड़ रुपए मिले हैं, क्योंकि वो काम ऐसा है, गैर कानूनी था, गैर कानूनी था। अब ये है पैसे मेरे, अब मैंने क्या करना है इसको, अब मैं किस तरीके से, ये कैश भी प्रॉपर्टी है, ये ज़हन में रखिएगा, लॉ में कैश भी प्रॉपर्टी से मुराद आपका कोई भी एसेट होता है। अब ये पर्सन जिसने कमाया है, एक्वायर किया है और पोजेस कर रहा है, अच्छा अगर ये कैश इलीगल मनी है ना, इस कैश से जो ज्वेलरी खरीदी वो भी इलीगल ही रहेगी। ऐसा नहीं है कि कैश इलीगल था और ज्वेलरी है भाई, रिश्वत से पैसे लिए वो भी रिज़्क हराम, और इन पैसों से जो हलाल गोश्त खरीदा वो हलाल हो जाएगा क्या?
वो प्रॉपर्टी वही है, वो पैसे भी मनी लॉन्ड्रिंग के उन पैसों से जो प्रॉपर्टी वो भी तो वही केस है। इसलिए उसने कहा एक्वायर करो या कन्वर्ट कर लो, इससे फर्क नहीं पड़ता, किसी दूसरी प्रॉपर्टी में कन्वर्ट कर लो, फिर भी केस वही है। Possess, use or transfer such property, ये वो बंदा। हमने कहा नो प्रॉब्लम, ऐसा करते हैं, अ, एक दोस्त है हमारा बैंकर, वो बड़ा शातिर दिमाग का मालिक है, अकाउंटेंट है, उसके कोई लॉयर दोस्त भी वाकिफ हैं, उसके पास चले जाओ। बैंकर के पास गए, उसने कहा अच्छा ऐसा करते हैं, एक किसी ना एक रेडी वाले का अकाउंट खुला हुआ है, वो, वो दो ढाई हज़ार उसने जमा कराए हुए हैं, उसमें हम एक करोड़ उस करोड़ उसके अकाउंट में डाल देते हैं, उसको बुला के मैं समझा दूंगा कि तेरे अकाउंट में पैसे हैं, तूने छेड़ने नहीं हैं, और मैं नज़र भी रखूंगा, ये ना एटीएम से ये विड्रॉल करता हो, है? नज़र भी रखूंगा मैं इसके ऊपर, और इसको बदले में कोई बीस पच्चीस हज़ार दे देंगे। अब उस पर्सन के पैसे किसी दूसरे के अकाउंट में है, लेकिन वो उसका ओनर नहीं, वो ट्रू ओनर नहीं है जिसके अकाउंट में है, समझ रहे हैं? अब ये एक करोड़ की ट्रांजैक्शन हो गई, खुद बताइए ये छाबड़ी वाले के अकाउंट में, रेडी फरोश वाले के अकाउंट में एक करोड़ की ट्रांजैक्शन अगर हो गई तो क्या ये बैंक मैनेजर को रिपोर्ट नहीं करनी चाहिए थी? लार्ज ट्रांजैक्शन है और सस्पिशियस भी है, इसके पास कहाँ है? लेकिन उसने नहीं किया, उसका तो अपना प्लान था। मिसाल देने के लिए समझा रहा हूं, किसी किस्म की मुताबिकत महज इत्तफाकिया होगी, है? हाँ जी, तो, तो वो क्या, वो जो अब उसने रिपोर्ट नहीं किया, क्लियर? इस सारी केस स्टडी में मुझे बताइए कौन कौन मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम है? वो जो हमारा दोस्त था वो मुजरिम है क्या? वो कौन सी वाली मुझे बताइए, कौन सी प्रोविजन के मुताबिक है? पहली, दूसरी के तीसरी? जो हमारा दोस्त है मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम है एक्वायर वाले में, उसने तो एक्वायर किया, उसी से तो कहानी शुरू हुई है। और कोई मुजरिम है इस केस स्टडी में? कोई बैंक। बैंक किस लिए मुजरिम है? बैंक ने कंसील किया, छुपाया true nature, origin, location, ownership, movement of. Bank को पता था ट्रू ओरिजिन क्या है इसका, वो जो हमारा दोस्त है, लेकिन बैंक ने उसको छुपाया और ऐसे जाहिर किया जैसे ये दूसरे बंदे की प्रॉपर्टी है। बताइए बैंक मैनेजर भी मुजरिम है कि नहीं मनी लॉन्ड्रिंग का? किस पर भी है? ये कंसील वाले की वजह से। और वो छाबड़ी वाला जब बाद में आके कहता है मुझे तो पता ही नहीं, मेरी तो दो, भाई उस वक्त बीस हजार मिल रहा था तुझे चुप रहने का, उस वक्त तो नहीं बोले थे। आपको पता है आप पांच सौ रुपये जमा करवाए ना अपने अकाउंट में, आपको एसएमएस आ जाता है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि करोड़ों रुपए आ गए और आपको पता ही ना हो? और बैंक हर हर महीने भी और हर छह महीने बाद प्रिंट करके स्टेटमेंट भिजवाता है, हर महीने ईमेल करता है। ये कैसे हो सकता है कि आपको पता ना हो? तो बाद में मासूम बन रहे होते हैं, वो पकड़ लेते हैं लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, वो बेवकूफ थोड़ी बैठे उधर, वो कहते हैं आजा भाई। तो वो hold or possess property on behalf of other person, हालांकि अपनी नहीं है, किसी दूसरे के बिहाफ पे होल्ड कर रहा है, लेकिन प्रॉब्लम तो है ना। मैं समझ रहे हैं आप खुद बताइए, क्या इसको मुजरिम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। एक पार्टी अभी भी रह गई, आप जिसने मशवरा दिया था, भाई मशवरा देने वाले को भी मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम होना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल होना चाहिए ना, ये भेजता ना मनी लॉन्ड्रिंग होती। हाँ, यह है वाइट कॉलर क्राइम है, वाइट कॉलर क्राइम ये है। ये बेचारा तो बदनाम है ना, बदनाम, सारे सारे शोज सारे स्टोरी इसके ऊपर बनती है, लेकिन ये ये भी तो है, ये वाइट कॉलर क्राइम किया इसने, इसने भी वाइट कॉलर क्राइम किया, ठीक है। तो ये है if he participate aid और काउंसिल का मतलब मशवरा देना, मशवरा दिया या मदद की ऊपर वाला कोई भी एक्ट करने की, कोई भी एक्ट करने की, तो भाई ये असाइनमेंट नहीं करना इसको उड़ाने का, ये असाइनमेंट नहीं करके आता इसको उड़ाना है। ये भाई कह रहे हैं सर मैं तो नहीं उड़ाऊंगा, ये भाई उड़ाने में माहिर है। हाँ जफर सुपारी भाई बैठा हुआ जफर। तो भाईजान ये हमारे जुर्म में ये ये हिस्सेदार है कि नहीं? मशवरा इसने दिया तो मशवरा दे, समझ आ गए भाई ये बात क्लियर? तो मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन क्लियर हो गई आपको। अब आगे सुनना है, अब आगे सुनना है। इस वक्त केस बड़े पीक पे है, अभी नहीं डिस्टर्ब करता। Evidence of offence of money laundering. अच्छा पहले पहले एक बड़ा ये कंसेप्ट इंटरेस्टिंग है, मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग है। पहला कंसेप्ट है प्रेडिकेट ऑफेंस। मैंने अगवा बराए तावान से पैसे मैंने लिए, उन पैसों को बैंक में जमा करवाया, ठीक है। मुझसे ट्रू सोर्स किसने पूछा, मैंने नहीं बताया, बाद में मैं पकड़ा गया, मेरे पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलेगा कि अगवा बराए तावान का केस चलेगा, कि दोनों दोनों चलेंगे, बिल्कुल ठीक है, अभी इधर कायम रहिएगा, दोनों केस चलेंगे, दोनों केस अलग अलग कोर्ट में चलेंगे, एक सिविल कोर्ट है, criminal court, criminal court, civil और क्रिमिनल। अच्छा अब अगर फर्ज कीजिए क्रिमिनल कोर्ट में मुझे माफी मिल गई, जुर्म साबित नहीं हो सका, जुर्म साबित नहीं हो सका, क्योंकि मैंने जब अगवा किया था तो मुंह पे रुमाल बांध के अगवा किया था, तो क्लोरोफॉर्म तजर्बा वो अगवा का जुर्म साबित नहीं हो सका, मैंने कोर्ट में जाके कहा sir money laundering automatically case zero हो गया, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग का केस खड़ा था मेरे जुर्म की बेस पे, बेस के ऊपर कि मैंने यहां से पैसे हासिल करके ये बैंक में रखवाए। अब चूंकि ये इसमें मैं मुजरिम साबित नहीं हुआ तो इसीलिए मनी लॉन्ड्रिंग का केस ऑटोमेटिकली खत्म हो गया। क्या खत्म हो गया? लॉ ने यही कहा, उसने कहा नहीं, ये वाला जो जुर्म है ना जिससे पैसे कमाए जाते हैं, इसको कहते हैं प्रेडिकेट ऑफेंस। क्या कहते हैं? प्रेडि-, लॉ ने कहा कि आप मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म साबित करने के लिए प्रेडिकेट ऑफेंस साबित हो जरूरी नहीं है, अगवा बराए तावान का जुर्म साबित हो या ना हो, मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलता रहेगा। ये बात समझे? Predicate offence means any criminal offence यानी अगवा, by which, by way of which proceeds used in money laundering were generated, जिससे पैसा कमाया गया था, जैसे करप्शन या किडनैपिंग। करप्शन के पैसे थे, करप्शन साबित नहीं हुई, क्या मनी लॉन्ड्रिंग साबित हो सकती है स्टिल? करप्शन याद रखें लहदा जुर्म है, किडनैपिंग लहदा जुर्म है, मनी लॉन्ड्रिंग लहदा जुर्म है। तो अगर आपको जो पहला जुर्म है प्रेडिकेट ऑफेंस वो साबित नहीं भी हुआ तो भी दूसरा हो सकता है, ठीक है।
तो भी मनी लॉन्ड्रिंग।
यह है प्रेडिकेट ऑफेंस। और फिर आज का आखिरी concept, evidence of offence of money laundering. Evidence of, ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म होगा इसका सबूत कैसे होगा? ये भाई ये मेरी जेब में डाल दे, हाँ, सारे डाल, मनी लॉन्डर के साथ मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है। ये पैसे लेके कोई इलीगल काम किया था जिसके इसने मुझे पैसे दिए, आगे चल रहा हूं, पुलिस वाला आ गया, पुलिस वाले ने कहा तलाशी ले मेरी, उसमें से चोरी का माल बरामद हो गया। मैं कहा बस मुझे तो नहीं पता ये किसके हैं, मेरे तो नहीं है, मेरे तो नहीं है। क्या मेरा ये आर्गुमेंट माना जाएगा? नहीं माना जाएगा। एक और एग्जाम्पल सुनिए, और एग्जाम्पल सुनिए। लॉ क्या कहता है? ये एक है कानून शहादत, जो हमें पाकिस्तान में एक लॉ है कानून शहादत का गवाही देने का, कानून शा-, जो ये बताता है कि सबूत या गवाहियां कैसे इकट्ठी की जाएंगी, उसमें एक रूल है। रूल, रूल क्या है कि जिसके पास से चोरी की चीज बरामद हुई ना, उससे चोर समझा जाएगा, अनलेस के वो अपने आप को इनोसेंट साबित करे। अज्यूम क्या किया जाएगा, वो चोर है। छोटी सी एग्जांपल लीजिए, आपने अपने दोस्त से कहा भैया गाड़ी तूने नहीं लिया, उसने कहा हाँ मैं कल ही गाड़ी लिया। उसने कहा यार मैंने जाना है पिंडी जाना है, जरा मोटरवे पे जाना है, गाड़ी दे दे दो दिन के लिए। उसने कहा अरे कोई बात नहीं, टेस्ट ड्राइव हो जाएगी। गाड़ी लेके आगे टोल प्लाजा पे पहुंचे, मोटरवे पुलिस ने रोक लिया। उन्होंने कहा भाई ये तो चोरी की गाड़ी है, ये हमारे पास रिपोर्ट दर्ज है।
अब बताइए चोर किसे समझा जाएगा, आपको या आपके दोस्त को? आपको। जिससे चोरी का माल बरामद हुआ वही चोर एज्यूम किया जाता है, अनलेस के वो कुछ और साबित कर रहा है। तो मनी लॉन्ड्रिंग में साबित होते हुए, आज जैसे अब मुझे बताइए, वो जो छाबड़ी वाला था, वो क्या, वो मनी लॉन्ड्रिंग के साबित हो गया, दो करोड़ मनी लॉन्ड्रिंग के हैं। छाबड़ी वाला कह रहा है सर मुझे तो पता ही नहीं है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग किसके है, मुझे तो पता ही नहीं। क्या ये आर्गूमेंट सम-, वैलिड समझा जाएगा? भाई उसके अकाउंट में थे, उसे पता होना चाहिए था कि ये पैसे किसके हैं। अब, अब लग पता गया अब तो उसको। उसी तरह गाड़ी चोरी की आपके पास है, आपको पता नहीं चाहिए इसका ट्रू ओनर कौन है, ठीक है। तो कानून शहादत क्या कहता है? To proof offence of money laundering, money laundering का जुर्म साबित करने के लिए नॉलेज और इंटेंट, यानी उस बंदे को पता था कि नहीं था, जिस बंदे ने मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन में ना उसने जुर्म की डेफिनेशन वाइड कर दी है, सिर्फ करने कराने वाला नहीं, दरमियान में सपोर्ट देने वाले भी हैं। तो कुछ लोग जानबूझ के सपोर्ट देंगे, कुछ हो सकता है अनजाने में दें। तो नॉलेज और इंटेंट कि उस पर्सन को नॉलेज था कि नहीं, मे बी इन्फर्ड, नतीजा अखज़ किया जाएगा। क्या नतीजा? कि इस पर्सन को मनी लॉन्ड्रिंग का नॉलेज था कि नहीं था, ये नतीजा अखज़ किया जाएगा। कहां से? फ्रॉम फैक्चुअल सर्कमस्टेंस, हालातों वाकयात से, इन अकॉर्डेंस विद कानून शहादत ऑर्डर। ये हालातों वाकयात से जायजा लिया जाएगा, इस पर्सन को नॉलेज था कि नहीं था। आप खुद बताएं, ब्रांच मैनेजर को नॉलेज होना चाहिए कि नहीं चाहिए? उसके अप्रूवल के साथ ट्रांजैक्शन हो रही है, उसके तो नॉलेज में होनी चाहिए चीजें। लेकिन हो सकता है वो जो कैशियर जिसने ये पैसे पकड़े हों, गिन के अकाउंट में डेबिट क्रेडिट की एंट्री डाली हो, क्या उसको पता होगा कि मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे? नॉर्मली जूनियर लोगों को नहीं पता होता, जो बड़े सीनियर हैं उनको पता होता है। तो यहां पे क्या कह रहा है कि नॉलेज और इंटेंट, कि किस पर्सन को मनी लॉन्ड्रिंग का नॉलेज था या नहीं था, ये कैसे साबित किया जाएगा? कानून शहादत की रूह से। Knowledge or intent may be inferred from factual circumstance, उन हालातों वाकयात के मुताबिक कानून शहादत को सामने रखते हुए। ये बड़ा है, किसी की जेब में पैसे हैं तो एज्यूम किया जाएगा, समझा जाएगा कि उसको पता है मेरी जेब में पैसे हैं। किसी के घर में चोरी का माल है, एज्यूम किया जाएगा उसे पता है कि घर में सामान, ये नहीं कह सकता मुझे तो पता नहीं कौन। बा मूवी में आपने देखा होगा वो दीवारों के अंदर पैसे फिट, कोई ज्वेलरी वगैरह रखी होती है, वो आगे टीम छापा मार दिया तो वो कहता है मुझे तो नहीं पता ये कि, किसके, हाँ, ये किसके पैसे हैं, कौन रख गया इधर, भाई तेरा घर है तेरे को नहीं पता और किसको पता होगा।
कह रहा है कन्विक्शन ऑफ एक्चुअल। अच्छा ये बता दिया कि प्रेडिकेट ऑफेंस में जुर्म साबित होना जरूरी नहीं है। भाई कुछ समझ आए? मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म साबित करने के लिए प्रेडिकेट ऑफेंस साबित होना जरूरी है क्या? नहीं है। अच्छा ये अगली बात जो है ना, इसमें कंसेप्ट कोई नहीं है, कंसेप्ट कोई नहीं है, सिर्फ याद करने वाली बात है। कल पढ़ाना है फिर मैंने, ये नहीं कि नहीं पढ़ाना, पढ़ाना है, लेकिन आप खुद से भी रीड कर लीजिएगा कि अगर मनी लॉन्ड्रिंग में कोई इंडिविजुअल है तो उसको ये सजा, इंडिविजुअल इन्वॉल्व है क्या, दस साल कैद, पच्चीस मिलियन तक जुर्माना, और जो भी मनी लॉन्ड्रिंग की प्रॉपर्टी है छुपा लीजिए। आपको एक बात याद है, आखिरी आज की बात कर रहा था, कल बताया था कि बाज़ औक़ात लोग पूरे का पूरा बैंक खरीद लेते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। तो अभी तो हमने छोटे लेवल की एग्जांपल रखी जिसमें ब्रांच मैनेजर, हमारी इस एग्जांपल में देखें मनी लॉन्ड्रिंग के जितने भी मुजरिम हैं सारे इंडिविजुअल थे, वो हमारा दोस्त भी वो भी इंडिविजुअल था, और फिर उसके बाद हम भी इंडिविजुअल थे, ब्रांच मैनेजर भी इंडिविजुअल, छाबड़ी वाला भी इंडिविजुअल।
मंशा ग्रुप।
लेकिन क्या हो अगर पूरे का पूरा बैंक ही इन्वॉल्व हो, इसको बैंक को कहते हैं लीगल पर्सन या आर्टिफिशियल पर्सन। बैंक को क्या कहते हैं? हर वो पर्सन जो सांस नहीं लेता लेकिन जीवित है उसे कहते हैं लीगल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन। शाबाश, आपने टैक्स में नहीं पढ़ा होगा, टैक्स नहीं पढ़ा होगा आपने। तो कंपनी, अगर कोई कंपनी, इसमें क्या कह रहा है इंडिविजुअल, लीगल पर्सन का मतलब क्या है कंपनी। अगर कोई कंपनी फ्रॉड में, ये मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है ना, उसको सजा नहीं देनी, कंपनी को आप जेल में बंद नहीं कर सकते, कंपनी के ऊपर जुर्माना ही लगा सकते हैं कि अगर कंपनी किसी जुर्म में इन्वॉल्व है उसको सौ मिलियन जुर्माना। भाई इसको तो पच्चीस मिलियन था, उसको सौ मिलियन क्यों है? क्योंकि इसको कैद नहीं है ना, कैद के बदले में इसका जुर्माना बढ़ा दिया। नेचुरल पर्सन को तो कैद भी दी जा रही है इसलिए उसका जुर्माना कम है, इसको कैद नहीं दी जा रही इसलिए उसका जुर्माना। और अगर इस कंपनी के कोई डायरेक्टर ऑफिसर वगैरह इन्वॉल्व हुए उनको भी ये वाली पेनल्टी पड़ेगी। कौन सी वाली पेनल्टी पड़ेगी? ये वा-, ये वाली नहीं,
पच्चीस मिलियन।
ये समझ आए नहीं आई?
पच्चीस मिलियन आ रही है।
नहीं नहीं, कल दोबारा सारा मुझे बताना पड़ेगा, कल दोबारा करेंगे, ठीक है जी।
सर ये कानून शहादत
कल एक्सरसाइज भी करनी है हमने।
कानून शहादत।
आज का लेक्चर यहाँ ख़त्म करते हैं, अल्लाह हाफिज़।